नमस्कार। माध्यमिक शिक्षा विभाग में प्रमोशन कैसे होता है, खासकर शिक्षकों का, हर कोई जानना चाहता है। आज से करीब तीन साल पहले उस समय हड़कंप मच गया था जब एक खबर हम सबके पास आया। वह खबर शिक्षकों के पदोन्नति से ही जुड़ा हुआ था। खबर की हेडिंग थी, अब नहीं चलेगा विषय बदलकर पदोन्नति का खेल, उप मुख्यमंत्री ने दिए ऐसे मामलों में कार्रवाई का निर्देश। यकीनन बड़ी खबर थी, पूरे महकमे में खलबली मच गई थी। ऐसे बहुत सारे शिक्षक हैं जिनकी मौलिक नियुक्ति किसी दूसरे विषय में हुई है, लेकिन अन्य विषय में स्नातकोत्तर की डिग्री लेकर के दूसरे विषय में प्रमोशन ले लिया। जैसे कि हिंदी विषय का सहायक अध्यापक है और जब उसने देखा कि अंग्रेजी विषय के प्रवक्ता की सीट पहले खाली होगी तो उसने झट से इंग्लिश विषय में पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री ले ली और प्रमोशन भी ले लिया। क्या ऐसा करना वैध है? क्या कानूनी रूप से ऐसा उचित है? इस पर हम बाद में बताएंगे। पहले आते हैं उस खबर की ओर। ये खबर अमर उजाला दैनिक समाचार पत्र में 18 नवंबर 2019 को छपी थी। इस खबर में स्पष्ट लिखा था कि समय से पहले पदोन्नति के लिए विषय बदलकर पदोन्नति का खेल चल रहा है। दरअसल माध्यमिक शिक्षा मंत्री रहे और उस समय के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने माध्यमिक शिक्षा विभाग के आला अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। इस बैठक में उन्हें जानकारी मिली कि माध्यमिक शिक्षा विभाग में शिक्षकों का विषय बदलकर पदोन्नति का खेल चल रहा है। तो डॉक्टर दिनेश शर्मा ने इस पर नाराजगी व्यक्त की और इसके अलावा तमाम जो जिला विद्यालय निरीक्षक थे उन्होंने भी एक रिपोर्ट में कहा कि इस व्यवस्था से स्कूलों में शिक्षण कार्य प्रभावित होते हैं। तत्कालीन उप मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर दिनेश शर्मा ने इस पर नाराजगी व्यक्त करते हुए इस व्यवस्था को बंद करने का निर्देश दे दिया और इसके लिए विभाग ने पदोन्नति की संशोधित नियमावली बनाने की कवायद भी शुरू कर दी। यानी अब उसी विषय में पदोन्नति दी जाएगी जिस विषय में आपकी मौलिक नियुक्ति हुई है। यानी अगर आपकी नियुक्ति अंग्रेजी विषय के सहायक अध्यापक के लिए हुआ है तो आपकी पदोन्नति भी अंग्रेजी विषय के लिए ही होगा, न कि इतिहास, समाजशास्त्र आदि विषय। अब आइए इसके बाद की बातें मैं आप सबको बताऊं। अगर आप नहीं जानते हैं तो कंफ्यूजन पैदा हो सकता है। दरअसल समीक्षा बैठक में जो निर्णय हुए उस पर शासन और विभाग ने अमली जामा नहीं पहना पाया।
यानी कोई पदोन्नति संबंधी संशोधन नियमावली बनी ही नहीं, यानी अभी भी विषय बदलकर पदोन्नति लिया जा सकता है। वर्तमान में विषय को लेकर पदोन्नति से संबंधित नियम क्या है, ये हम सभी को जानना चाहिए। इंटरमीडिएट एजुकेशन एक्ट 1921 का अध्याय दो, जिसमें संस्था प्रधान और अध्यापकों की नियुक्ति को लेकर तमाम विनियम लिखे गए हैं, उसी अध्याय के विनियम छह एक में केवल इतना ही उल्लेख किया गया है कि रिक्ति होने के दिनांक को पाँच वर्ष की मौलिक सेवा हो और जिस विषय में पदोन्नति किया जाना हो उस विषय के अध्यापन के लिए न्यूनतम अर्हता रखता हो। यानी इस विनियम में ऐसा कहीं कुछ भी नहीं लिखा है कि उसी विषय में पदोन्नति होगी जिस विषय के सहायक अध्यापक हो। इस विनियम में लिखा है उस विषय के जिसमें प्रवक्ता श्रेणी या एलटी श्रेणी में अध्यापक की आवश्यकता हो, अध्यापन के लिए विहित न्यूनतम अर्हता रखता हो। आज इस वीडियो के माध्यम से यह क्लियर हो गया है कि आज भी विषय बदलकर पदोन्नति ली जा सकती है, केवल उस विषय के लिए हमारे पास शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए। अमर उजाला में छपी यह खबर पूर्णतः सत्य है, लेकिन चूंकि इसे लेकर कोई नियमावली बनी ही नहीं, इसलिए इस खबर का कोई मायने मतलब नहीं है। मैं समझता हूं कि आपका इस खबर को लेकर सभी दुविधा खत्म हो गए होंगे। अभी भी अंग्रेजी विषय का अध्यापक इतिहास, नागरिक शास्त्र आदि विषय का प्रवक्ता बन सकता है, केवल उसके पास शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपका कोई सवाल हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर भेजें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। धन्यवाद।